Hello guys, welcome to the daily late night market analysis video. My name is Apoorv. तो स्टार्ट करते हैं यार अपना daily Hindi analysis video. Stay till the end of the video और आप लोगों को बहुत अच्छी एजुकेशन, बहुत अच्छा अ, एक लॉजिक जो है मार्केट में जो आपको देखना चाहिए डेली वो मिलेगा। हम लोग क्या analysis करने वाले हैं, क्या सीखने वाले हैं इस वीडियो के एंड तक। निफ्टी बैंक निफ्टी का analysis, एसजीएक्स निफ्टी किस तरीके से इफेक्ट करेगी और क्या पॉसिबिलिटीज हैं, और कुछ स्विंग ट्रेड्स, कुछ पॉसिबल स्विंग ट्रेड्स और कुछ ट्रेड्स जिसमें न्यूज़ है जिसको हम यूटिलाइज कर सकते हैं अगर प्राइस एक्शन पे वो बैठती है आके सही से। तो इस तरीके से अपना वीडियो चलेगा और इस वीडियो को आखिरी तक देखना। अगर टाइम नहीं है तो वीडियो को पॉज कर दो, सेव कर दो, बाद में देखना, बट वीडियो को पूरा देखना, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं फटाफट अपना निफ्टी analysis. सबसे पहले ये स्टार्ट करने से पहले मैं बोलना चाहता हूँ कि the people who want the same analysis in English, please follow me on Telegram. Telegram की लिंक डिस्क्रिप्शन में है और आपको English analysis, you will get the same analysis in English language there. So let's begin. तो हम लोगों को क्या दिखा कि एक, अ, निफ्टी ने सबसे पहले तो एक अच्छा करेक्शन दिखाया, उसके बाद एक गजब का मोमेंटम ऊपर के साइड पे आया। बट अब हम लोग क्या देख रहे हैं, हम लोगों को चाहिए था कि एक फिर से एक करेक्शन आए और फिर एक मूवमेंट हायर साइड पे हो, ठीक है। ये एक छोटा सा यहाँ पे स्टॉपेज आना चाहिए था, बट वो स्टॉपेज कुछ ज़्यादा ही बड़ा हो गया। और अगर, अ, जो रीसेंट हाई है तो 4 दिन में अगर आप देखो तो 4 दिन में निफ्टी ने ऑलमोस्ट 900 पॉइंट गवा दिए हैं, ठीक है। बट हम लोग यहाँ से उस डेटा को कैसे इंटरप्रेट कर सकते हैं, तो यार मुझे कुछ यहाँ पे लेवल्स दिख रहे हैं इंपॉर्टेंट। क्या दिख रहा है मुझे यहाँ पे कि ये एक एरिया था, ये एक जोन था जहाँ पे सपोर्ट मिल रहा था डेली टाइम फ्रेम पे, और ये वो एक एरिया था जहाँ पे, अ, रेजिस्टेंस क्रिएट हो गया। फिर इस एरिया से जब बाहर निकला, ठीक है, इस एरिया से जब बाहर निकला आपका इंडेक्स, ठीक है, तो उस एरिया पे दोबारा सेटल हो रहा है, ठीक है। अगर आप फिबोनाची बनाओगे नीचे से लेके टॉप तक का, ठीक है, तो इंडेक्स कितना रिट्रेस करा है उसकी, अ, उसको नापोगे अगर, तो ऑलमोस्ट 0.5 पे आ गया है। ऑलमोस्ट 0.5 अभी टच नहीं हुआ है, बट ऑलमोस्ट 0.5 पे फिबोनाची रिट्रेसमेंट के हिसाब से आ गया है। इंडेक्स यहाँ पे पिछले, अ, टाइम में इसने स्ट्रेट अप दिखाया, फिर स्ट्रेट एक डाउन साइड मूवमेंट दिखा दिया, ठीक है। अब अगर यहाँ से अगर एक मूवमेंट दिखाना है तो वो क्या हो सकता है, वो हो सकता है कुछ दिन का साइडवेज मूवमेंट, 1-2 दिन का, ठीक है। और या तो अगर अचानक से एक ऊपर का मूव दिखा, जो कि बहुत ही हाईली अनलाइकली है देखना, क्योंकि अचानक से एक फॉल आया, अचानक से एक ऊपर का मूव नहीं आ पाएगा इतनी आसानी से। तो let's not assume and dive right into the analysis. तो हम लोग चलते हैं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे और हम लोग देखेंगे कि जो येलो लाइन जो मैंने यहाँ बनाई है गाइस, वहाँ पे देखो कि वहाँ पे ये डबल बॉटम टाइप का एक स्ट्रक्चर क्रिएट हो रहा है, ठीक है। एंड सेम चीज़ जो है निफ्टी में भी क्रिएट हो रही है। सेम चीज़ अगर आप, अ, निफ्टी के चार्ट को खोलोगे, अ, बैंक निफ्टी के चार्ट को खोलोगे यहाँ पे, ठीक है, तो बैंक निफ्टी में let me show you, okay, bank Nifty में आपको सेम चीज़ दिखाई देगी। 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे चलते हैं, डबल बॉटम टाइम क्रिएशन हो गया है, ठीक है, और इसका ब्रेकआउट भी दे दिया है यहाँ पे। बट इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अपनी S G X Nifty minus two hundred points खुलने वाली है गाइस, ठीक है। तो अब अगर एस जी एक्स, एक सेकेंड, अब अगर S G X sorry S G X Nifty के डेटा के हिसाब से चलते हैं तो अपनी निफ्टी जो है यहाँ से ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट 200 पॉइंट लेट्स से कि यहाँ खुलती है, इस जगह पे खुलती है, ठीक है, लेट्स से कि यहाँ कहीं पे ओपन होता है, गैप डाउन ओपन होता है। तो अब हमारे पास दो ऑप्शन है समझने के लिए कि ये अगर शॉर्ट कवरिंग थी, मतलब जिन्होंने शॉर्ट करा था इन इन एरियाज पे और ऊपर के एरियाज पे, उन्होंने अपने प्रॉफिट बुक करे अगर यहाँ पे, तो ये एक ऊपर का मूवमेंट आया है। अगर एक शॉर्ट कवरिंग थी ये, तो इस जगह पे अगर गैप डाउन खुलती है तो एक डिफरेंट सिनेरियो क्रिएट होगा। और अगर ये एक लॉन्ग बिल्डअप था, यहाँ पे पोजीशंस यहाँ पे क्रिएट हुई, लोगों ने सोचा डबल बॉटम बनेगा, यहाँ से ब्रेक डाउन नहीं हो सकता, ठीक है। अगर ये लॉन्ग बिल्डअप है तो हमारे लिए बहुत ही बैड साइन है, क्योंकि वो लॉन्ग प्लेयर्स अपनी पोजीशन ओवरनाइट कट करना चाहेंगे। जिन लोगों ने अपनी पोजीशन यहाँ बनाई, यहाँ बनाई, वो ओवरनाइट अपनी पोजीशन कट करना चाहेंगे और यहाँ पे हमें एक और बड़ी रेड कैंडल सेटल होते हुए दिखाई दे, दे, दे जाएगी इस तरीके से। और उसके बाद हमें सोचना पड़ेगा, तो वो तो वो क्या हो सकता है, मॉर्निंग में एक गलत लेवल का एक स्कैल्प खेल सकते हैं हम लोग यहाँ से। मार्केट यहाँ अगर कहीं खुलती है तो खुलते ही शॉर्ट अगर करोगे, ठीक है, तो एक बहुत ही माइनर चांस है, बहुत ही माइनर प्रोबेबिलिटी है कि आप उस प्रोबेबिलिटी को विन करोगे, बट यहाँ पे अच्छा प्रॉफिट रिस्क टू रिवॉर्ड मिल सकता है, ठीक है। कैसे? पाँच मार्केट खुली, आपने शॉर्ट कर दी मार्केट, एंड रीजन क्या था कि भाई ये इन इस इंपॉर्टेंट लेवल को सस्टेन कर रहा था, उसके नीचे खुल चुकी है मार्केट, एक बहुत ही बड़ा गैप डाउन यहाँ से, ठीक है। तो वो गैप डाउन जो है हम प्ले कर सकते हैं और एक बड़ी कैंडल मिलते ही, एक बड़ा मूव मिलते ही यहाँ से इवन आपको लेट्स से कि 200 पॉइंट्स गिरने के बाद ये 100 पॉइंट भी अगर और गिरता है थोड़ा सा नीचे, तो वो 100 पॉइंट आपको मिल सकते हैं एंड वहाँ पे अपना शॉर्ट जो है हम लोग कवर कर सकते हैं। तो इस तरीके से एक स्कैल्प खेल सकते हैं जो कि बहुत रिस्की है। अब अगर आप वेट करोगे प्राइस एक्शन के लिए 5 मिनट 15 मिनट की कैंडल क्लोज करने का, जो कि एक प्रोफेशनल और बढ़िया तरीका है करने का ट्रेड, ठीक है, तो वहाँ पे आपको देखना पड़ेगा कि कैंडल इसके नीचे क्लोज हो रही है या फिर वो कैंडल इसके ऊपर वापस आ रही है। अगर कैंडल नीचे क्लोज हो रही है तो हम ट्रेड को वहीं के वहीं छोड़ देंगे, अब और शॉर्ट नहीं करेंगे इसको, क्योंकि यहाँ से ये वॉलेटिलिटी दिखा सकती है। बट अगर कैंडल इस लाइन के दैट इज 17,535 के ऊपर ऊपर क्लोज होती है तो आपको पता चल जाएगा एक बार फिर से कि ये जो ट्रेंड लाइन बन रही है ये बहुत ही क्रूशियल और इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन है यहाँ पे, ठीक है। देखो कितनी बार इस ट्रेंड लाइन को यहाँ से फॉलो करा गया है, एक बार, दो बार, देखो दो दूसरी बार यहाँ पे आया, फिर एक गैप डाउन हो गया, फिर रेजिस्टेंस का आगे इंट्राडे पे फॉल हुआ। अब देखो फिर से वहीं क्लोज हुआ है और सबको पता है कि गैप डाउन यहाँ होने वाला है। रीजन बीइंग कि S G X Nifty minus two hundred दिखा रहा है, तो यहाँ कहीं खुलेगी अपनी एस जी एक्स, अपनी निफ्टी यहाँ कहीं खुलने वाली है, ठीक है। तो इतना पॉइंट जो है गया, तो अब भले यहाँ से ये ऊपर आ जाए उसका कोई सीन नहीं है, बट ये रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन में तो कन्वर्ट हो रही है ना, तो जब भी ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होगा वहाँ हम अपनी एक लॉन्ग पोजीशन बनाने की ट्राई करेंगे। उसके बाद भी हमारा जो गैप है वो रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा, तो ऊपर के लिए ज़्यादा पॉइंट्स के लिए गेम नहीं खेलना है, ठीक है, कुछ पॉइंट्स के लिए गेम खेलना है यहाँ से काउंटर ट्रेड लेने के लिए। बिकॉज हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए कि एक हायर हाई हायर लो का फॉर्मेशन निफ्टी में बन जाए, ठीक है, और इस गैप को फिल कर दे और इस गैप पे सपोर्ट ले ले। तो ये जब यहाँ पे इसका ब्रेकआउट देके एक रेजिस्टेंस वापस आएगा और वहाँ क्रिएट होगा, यहाँ पे आएगा, फिर एक पिन बार अगर यहाँ बनती है या इनगल्फिंग कैंडल बनती है, ये परफेक्ट एरिया है लॉन्ग जाने का गाइस। बट यहाँ पे भी एक हम लोग अच्छी बेट खेल सकते हैं। तो मैंने आपको सारे सिनेरियो बता दिए निफ्टी किस तरीके से आप प्ले कर सकते हो इन निफ्टी एंड सेम तरीके से bank Nifty. Now let's come right into some of the amazing swing trade जो आप देख सकते हो। तो मुझे क्या लगता है कि यार येस बैंक में न्यूज़ है, ठीक है, और उस न्यूज़ को थोड़ा कैसे प्ले कर सकते हैं, ठीक है। मार्केट मान लो कहीं बड़ी सी गैप अप हो जाती है कल या बड़ा सा गैप डाउन हो जाती है। ये जो मैंने स्ट्रक्चर बनाया है आपके सामने, ये कैसा स्ट्रक्चर है? एक falling structure, down trending structure, एक वेज टाइप फॉर्मेशन। और उस वेज टाइप फॉर्मेशन के बाद जब ब्रेकआउट होता है तो टारगेट नंबर वन अचीव होता है हमारा, है ना। उसके बाद क्या हुआ, टारगेट नंबर टू तक कभी नहीं पहुंचा ये, बट अपना स्टॉप लॉस भी तो कभी हिट नहीं हुआ, ये था एसएल अपना येस बैंक में। उसके बाद ये साइडवेज चला गया, ठीक है। तो वो तो भाई मार्केट के ऊपर है कि वो साइडवेज जाएगा कि किस तरीके से उस पर वर्क होगा। अब अगर हमें यहाँ पे एक अच्छी सी कैंडल डेली टाइम फ्रेम्स पे सेटल होती हुई दिखती है जो कि लेवल्स तोड़ती है, कौन से 15 के 15 जो प्राइस है उसका लेवल अगर टूटता है येस बैंक में, तो वो एक अच्छी ट्रेड यहाँ से क्रिएट हो सकती है फिर से कुछ पॉइंट्स के लिए। बट ये कैंडल का साइज जो है काफ़ी बड़ा होगा गाइस, तो देख के थोड़ा 12% का एसएल लेंगे हम लोग। और हमारे टारगेट भी देखो फिर वन इज टू थ्री होगा, that is around around thirty three thirty four percent तक के टारगेट जो है टॉप लेवल तक के हम लेंगे उसमें, क्योंकि हमने देखा क्या कि एक अच्छा कंसोलिडेशन आया, एक फॉल आया, अच्छा हेल्दी फॉल, उसके बाद ठीक है, उसके बाद जो है स्टॉक जो है असेंडिंग ट्रायंगल फॉर्मेशन बनाता है जो कि बुल्स का एक फॉर्मेशन है। उसके बाद हम देखते हैं कि ऊपर साइड ब्रेकआउट देता है, तब हम जाके उसमें एंट्री ले सकते हैं with a good SL, with a good movement on the higher side, ठीक है। अगर ये फॉल होता है, ठीक है, तो हम देखेंगे कि बाय ऑन डिप्स करना है कि नहीं। I would say buy on dips इस स्टॉक को तो मत ही करो, ठीक है, क्योंकि ये बाय ऑन डिप्स तो है ही नहीं, ठीक है। तो अगर ये फॉल करता है तो हम इसे लीव भी कर सकते हैं। ओके, मूविंग अहेड, फटाफट सारे स्टॉक्स के बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। तो ये मैं लाइव सेशन ले रहा था, I was taking my live session and one of the guys told me about this stock and amazing amazing analysis by him. तो यहाँ पे मुझे क्या दिख रहा है कि वीकली टाइम फ्रेम पे नेस्ले जो है मल्टीपल टाइम्स यहाँ पे ले चुका है सपोर्ट और उसी जगह पे आ गया है जहाँ पे एक कन्फ्लुएंस सर्कल बनता है। मतलब वीकली टाइम फ्रेम पे सोचो कितना स्ट्रॉन्ग टाइम फ्रेम है वीकली टाइम फ्रेम, वहाँ पे इसने रेजिस्टेंस खाया इस एरिया से, गॉट इट, इस एरिया से रेजिस्टेंस खाया, ब्रेकआउट दिया और इस तरीके का एक मूव जो है अब पेंडिंग है, ठीक है, ऊपर के साइड पे। एंड रीजन बीइंग कि इसने एक हायर हाई बना चुका है, एक हायर लो भी बना चुका है यहाँ पे और बना रहा है जो कि फिलहाल, और एक पेंडिंग हायर हाई है और फिर एक हायर लो और फिर हायर हाई, इस तरीके से एक मूवमेंट जो है एक अप ट्रेंडिंग स्टॉक में आता है, ठीक है। तो फिलहाल ये अंदर तो नहीं गया है, मोस्टली ये अंदर चला जाता है इस ट्रेंड लाइन जोन के, but let's see on the daily time frame क्या मिलता है हमें। और हमें मिलता है यहाँ पे एक अच्छा स्ट्रॉन्ग बॉक्स कंसोलिडेशन, ठीक है, ये अपना बॉक्स कंसोलिडेशन है इस तरीके से।
यहाँ पे अच्छा सपोर्ट है। ये अपना फेक, ये अपना ब्रेकआउट था जो कि इंट्राडे लेवल्स तक ही गया यहाँ पे, यहाँ रेजिस्टेंस आपको मिलेगा उस लेवल्स तक ही गया, उसके बाद फॉल हो गया, एक बहुत ही स्टीप फॉल आपको दिखता है नेस्ले में। बट आप क्या कर सकते हो, इन एरियाज पे देखो एक अच्छी कैंडल सेटल हुई है जो कि है आपके सपोर्ट एरियाज। तो अच्छे सपोर्ट एरियाज है नेस्ले में, यहाँ से एक लॉन्ग पोजीशन क्रिएट करी जा सकती है, एसएल इसके नीचे एंड टारगेट ये या फिर ऑल टाइम हाइज और न्यू हाइज जो है एक्सपेक्ट करे जा सकते हैं। Everything will be discussed and updated अगर ट्रेड इनिशिएट होती है। इनिशिएट तो ऑलरेडी हो चुकी है, ट्रेड अपडेट जो होगी वो होगी Telegram पे। Thank you so much. Moving ahead, Ajanta pharma की बात कर लेते हैं गाइस फटाफट। तो अजंता फार्मा में मुझे ये ट्रेंड लाइन दिख रही है। अब थोड़े फार्मा स्टॉक्स की बात मैं करने वाला हूँ। तो मुझे क्या दिख रहा है कि ये जो ट्रेंड, ये जो आपकी रेजिस्टिव ट्रेंड लाइन थी, इसका यहाँ ब्रेकआउट हुआ, ठीक है। उसके बाद इसने ये देखो यहाँ से यहाँ तक गया था ये, मतलब एक ही कैंडल में टॉप टच हो गया, तो ये एंट्री लेवल्स तो है नहीं पहली बात, ठीक है। इसके बाद कंसोलिडेट हो गया स्टॉक और ये नीचे के लेवल्स पे आ गया। अब नीचे के लेवल्स पे ये ट्रेंड लाइन है जिसको ये सपोर्ट मानता है, ठीक है, वो अभी टच नहीं हुई है, बट वो टच होने के बजाय जो ऊपर वाली रेजिस्टिव ट्रेंड लाइन थी उसके नीचे जाके एक बहुत ही बियरिश कैंडल बना के, यहाँ पे तुम लोग खुद ही देख लो, एक बियरिश कैंडल बना के ये जो है पूरा ऊपर आ गया है, उसको पूरा दे के। तो 1 फरवरी को उसका रिजल्ट आने हैं गाइस। तो मुझे लगता है कि यहाँ से एक अच्छा मूव मिल सकता है। It's a fall and a retest type of scenario. यहाँ से एक एंट्री और इसके नीचे एक एसएल और ऑल टाइम हाइज जो है इसके वहाँ तक का एक टारगेट बनाया जा सकता है। मूविंग अहेड, डॉक्टर रेड्डी की बात कर लेते हैं। तो डॉक्टर रेड्डी में जो स्ट्रक्चरिंग मैंने आप लोगों के लिए करी थी वो अभी भी इंटैक्ट है एकदम। सिर्फ एक सिंपल लाइन बनानी है and you will get to know कि ओ ये हो रहा है यहाँ पर इन डॉक्टर रेड्डी। तो ऊपर से अगर एक ट्रेंड लाइन बनाते हैं, ठीक है, तो उस ट्रेंड लाइन का यहाँ कहीं पे ब्रेकआउट भी हुआ था इस जगह पे, अगर ध्यान से देखोगे, अगर इसको एक्सटेंड करोगे तो पता चलेगा यहाँ हुआ था ब्रेकआउट, बट वो और, वो ऊपर तक नहीं जा पाया, ठीक है। मतलब वीकनेस है, अपने टारगेट्स हिट नहीं हो रहे हैं, टॉप टारगेट्स नहीं हिट हो रहे हैं, तो वीकनेस है। या फिर कह सकते हो कि मार्केट जो है कुछ मूवमेंट नहीं दिखाना चाहती है, तो साइडवेज है। तो यार ये एक साइडवेज मूवमेंट भी बोल सकते हैं इसको, है ना, क्योंकि अभी तक एक लोअर लो तो बना नहीं है। मतलब क्या ये इसके नीचे जाके क्लोज कर गया है, ठीक है, अगर क्लोज कर देता है इसके नीचे और सस्टेन कर जाता है 1 2 3 दिन ऐसे, और उसके बाद नीचे निकलने वाला होता है, तो ये जो क्रिएशन है इसे कहते हैं डाउन ट्रेंडिंग क्रिएशन, ठीक है। वो तो हुआ नहीं अभी, तो यहाँ से एक लो रिस्क हाई रिवॉर्ड ट्रेड बन सकती है, बट उसके लिए, उसके लिए आपको चाहिए कि यहाँ पे एक अच्छी कैंडल ग्रीन कलर की सेटल हो जाए, तो आप यहाँ से साइडवेज मूवमेंट कैप्चर कर सकते हो टॉप तक वापस। ग्रैनुअल्स की बात कर लेते हैं यार, तो ग्रैनुअल्स की बहुत बार मैं बता चुका हूँ, बात, बात कर चुके हैं कि यहाँ से सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया और तीन, अब एनआरसी हो रहा है यहाँ पे, ठीक है, नैरो रेंज कैंडल्स बनना चालू हो चुकी हैं। एक भी कैंडल अगर इसके अंदर एंटर कर जाती है इस तरीके से डेली टाइम फ्रेम पे, वो आपकी होगी क्या, वो होगी आपकी एंट्री लेवल्स। इन तीनों कैंडल्स एनआरसी के नीचे आपका एसएल होगा, आपका टारगेट नंबर 1 होगा ये टॉप लेवल का, ये फिर फॉल हो जाए बट फिर ब्रेकआउट दे सकता है, या फिर कहो इस बार ये सीधे सीधे ब्रेकआउट दे दे यहाँ से, एंड इफ ब्रेकआउट देता है, ठीक है, तो वो अपना एंटिसिपेशन होगा, टारगेट नंबर 1 ये, टारगेट नंबर 2 इन ग्रैनुअल्स ये, ठीक है। मूविंग अहेड गाइस, ग्लेनमार्क की बात कर लेते हैं।
तो ग्लेनमार्क में मैंने क्या देखा, मैंने जो लास्ट सेशन बताया था कि यहाँ से एक फॉर्मेशन आ रहा है, बट ये कैंडल देखो कितनी छोटी है, रेड कैंडल कितनी ह्यूज है और ग्रीन कैंडल जो उसके फॉर्मेशन में बनी है बहुत स्मॉल है, ठीक है। तो of course low risk high reward setup create कर सकते थे जिसका एसएल हिट हो चुका है ऑलरेडी, तो ये एसएल हिट हो गया हमारा एंड भूल जाओ इस ट्रेड को फिलहाल। अगर ये रिवर्ट बैक करके आता है स्टॉक किसी तरह ऐसे, ठीक है, तभी हम, अगर वो पावर से आता है, और अब इस पिछली कैंडल को नहीं देखेंगे, अब हम प्रीवियस कैंडल के बेसिस पे जज करेंगे। तो अगर उस कैंडल के टॉप को, पिछली तीन कैंडल्स के टॉप को ब्रेक करके ऊपर निकलता है 505 के एरियाज पे ग्लेनमार्क, तो हम लोग ग्लेनमार्क में इंटरेस्टेड हैं, otherwise we are not. Same goes for PEL. PEL में हमने यहाँ पे क्या करा था, एक पॉप आउट कैंडल पर ट्रेड करने की कोशिश करी जिसमें हमारा एसएल हिट होता है। बहुत सारे एसएल हिट हुए, सब अपडेट कर दिया था Telegram पे मैंने आपको। अगर नहीं फॉलो करते हो Telegram पे तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, फॉलो अभी से करना चालू कर दीजिए, because a lot of new things are coming और वो सब Telegram पे अपडेट होता है, ठीक है। तो मैं क्या देख रहा हूँ, पीईएल में नीचे की साइड पे यार बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, डिमांड जोन बहुत स्ट्रॉन्ग है, ये ट्रेंड लाइन यहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग है और मल्टीपल रीजन है स्टॉक को यहाँ पे सेल तो बिल्कुल नहीं करना है, ठीक है। तो क्या करना है, तो वेट करना है। अगर एक भी कैंडल दोबारा आती है और बड़ी कैंडल यहाँ सस्टेन होती है इस बार, तो ग्रेटर चांसेस है। क्यों? क्योंकि एक बार फेक आउट दे चुका है नीचे आके, फिर से ऊपर जा रहा है, तो इस बार बहुत अच्छे चांसेस है कि फिर से एसएल रख के हम लोग जो है ऊपर के टारगेट्स 2900 के रख सकते हैं पीईएल। डीएलएफ की बात कर लेते हैं तो डीएलएफ भी एक सपोर्टिव ट्रेंड लाइन पे आ चुका है, support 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 and support, और फाइनली एक सपोर्टिव लेवल पे भी आ चुका है। और जो एक छोटी सी ट्रेंड लाइन थी जिसका सिर्फ दो नोट्स का ब्रेकआउट हुआ था, जो मुझे पसंद नहीं आ रहा था, वो एकदम परफेक्ट था कि मुझे पसंद नहीं आया यहाँ पे। एंड यहाँ पे आके एक बेस बनाने की कोशिश कर रहा है। देखो कैसे एक बेस बनाया, गैप अप हो गया, सॉरी एक बेस बनाया एंड उसके बाद यहाँ कंसोलिडेट करा दो दिन, ठीक है, and there you get the mother bar. यहाँ मदर बार इनसाइडर बार बन के इसका ब्रेकडाउन अंदर ही अंदर मिलता है। अब ये एक और बद-, बड़ी मदर बार है, अगर ये इसके नीचे ऐसे जाता है, क्लोज कर देता है, तो ये एक ट्रिगर साइन है कि यहाँ से हम एक और फॉल देख सकते हैं डीएलएफ। और अदरवाइज जो है फिलहाल हम लोगों को स्टॉक में अ, क्या चाहिए, हमें स्टॉक में चाहिए एक अमेजिंग कैंडल जो पिछली काफ़ी सारी कैंडल्स को, एक दो तीन चार कैंडल्स को, चार कैंडल्स को 50% सेलिंग से हटा दे। उसके बाद हम ऑल टाइम हाइस के, मतलब नियर टर्म हाइस का डीएलएफ में प्लान कर सकते हैं। At least at least one is to one and one is to two risk reward ratio plan out कर सकते हैं। हिंदुस्तान यूनिलीवर की बात कर लेते हैं तो हिंदुस्तान यूनिलीवर अगर वीकली टाइम फ्रेम पे आप लोग देखोगे जाके, तो ये बहुत ही अच्छी एक सपोर्टिव ट्रेंड लाइन पे बैठा हुआ है। ये देखो इस तरीके से, ये एक सपोर्टिव ट्रेंड लाइन है वीकली टाइम फ्रेम पे जिसपे ये सेटल है अभी ये पर्टिकुलर स्टॉक आपका, ठीक है। अब आप डेली टाइम फ्रेम पे चलो मेरे साथ, एंड डेली टाइम फ्रेम पे आपको दिखेगा ये अभी भी उस ट्रेंड लाइन के नीचे है on the weekly time frame, and यहाँ पे एक डबल बॉटम टाइप का फॉर्मेशन बन रहा है। तो क्या यहाँ से ट्रेड ले ले, क्योंकि ये एनगल्फिंग कैंडल है? नॉट एट ऑल. यहाँ से एक डाउन ट्रेंड चालू हो गया अगर, तो फिर क्या करोगे, कंफर्मेशन नहीं है। तो एक बॉटम ये बना है, ये नेकलाइन है अपनी, एक बॉटम ये बन रहा है। तो जब तक बॉटम बन जाने दो, बॉटम के ऊपर क्लोजिंग मिल जाने दो, उसके बाद अपना एसएल डिफाइन करेंगे, उसके बाद अपनी प्लान करेंगे trade. This stock should be in your watch list.
Let's see how we are going to play. But FMCG sector as a whole बहुत वीक है गाइस, तो थोड़ा ध्यान रखना है इस बात का। अगर यहाँ पे हम लोग ब्रिटानिया भी देखें तो सिंपल जैसे याद है जिस तरीके से हमने टीसीएस में ट्रेड करा था वही टाइप की ट्रेड यहाँ पे भी बन रही है कि डबल बॉटम बना, उसके बाद डबल बॉटम का ब्रेकआउट मिला और एक इम्पल्स मूव ऊपर तक का एक इम्पल्स मूव हमें मिला इन रेजिस्टिव एरियाज तक का, ठीक है। अब हमें एक फॉल आया है और फॉल में आपका कंसोलिडेशन हो रहा है वही नेकलाइन के एरिया के पास। तो अगर ये नेकलाइन के ऊपर निकलता है, क्लोज करता है ईओडी पे, तो फिर से हमें ये सेम टारगेट्स और एक हायर हाई, एक हायर हाई, एक हाई लो और हायर लो और हायर हाई का फॉर्मेशन इन ब्रिटानिया मिल सकता है। तो let it close above 2637 on daily time frame, उसके बाद बात करते हैं। Linde India, I am not interested in this stock right now and उसका रीज़न बहुत सिंपल है यार कि ये जो रेजिस्टेंस ऊपर है वो बहुत क्लोज है, ठीक है। जब भी एक देखो ब्रेकआउट कंफर्म है कि ब्रेकआउट हो चुका है यहाँ से इस लेवल से, इट्स अ ब्रेकआउट गाइस, ठीक है। जो जिस तरीके से भी आप लोग ट्रेंड लाइंस इसमें ड्रॉ करना चाहते हो, ठीक है, जिस तरीके से भी करना चाहते हो, इट्स अ कंफर्म्ड ब्रेकआउट, ठीक है। और ये कब मूव भी कर जाए, बट प्रोबेबिलिटी लो है, ये मेरा सेटअप नहीं है फिलहाल, ठीक है। और देखा जाए तो ये मदर बार है, एक इनसाइडर बार है, उसका ब्रेकआउट ऊपर के लिए हुआ है, उससे पहले मूवमेंट ऊपर के लिए आया था, ऊपर का movement, mother bar, insider bar and a breakout. तो ये परफेक्ट टाइम होता है अपना स्टॉक को इनिशिएट करने का। तो लो क्वांटिटी में इनिशिएट करी जा सकती है ट्रेड, ठीक है। बट यहाँ पे मुझे एक सेल ऑफ, बहुत स्ट्रॉन्ग सेल ऑफ दिख रहा है इस एरिया पे, स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस जोन है। तो कहो स्टॉक जो है यहाँ पे थोड़ा वेट करे, हॉल्ट करे, उसके बाद अगर एक ब्रेकआउट देता है हॉल्ट करने के बाद, तो मैं इसमें स्टॉक में इंटरेस्टेड ज़्यादा रहूँगा। और अभी मैं एक स्मॉल क्वांटिटी से इसमें इनिशिएशन करना चाहूँगा। लेट्स सी कि मेरा प्लान क्या रहता है आगे। Thank you so much for watching this particular video. I hope आपने कुछ एजुकेशनल और कुछ नॉलेजेबल सीखा हो। मैंने बिटकॉइन के ऊपर भी एक रीसेंट वीडियो बनाया है uh, इसके पहले, चैनल पर जाके आप ज़रूर देखिएगा उस वीडियो को अगर आपको देखना है। And thank you so much. Like करना, सब्सक्राइब और शेयर, जो ये तीनों चीज़ें होती हैं, दिस इज़ योर जॉब. अगर आपको वर्थ इट लगा हो वीडियो डेफिनेटली करना एंड मुझे ज़रूर बताना डिस्क्रिप्शन में वीडियो कैसा था एंड Telegram पे कि कोई भी डाउट्स हो अगर आपके। थैंक यू सो मच, कल मिलते हैं।